हेलो एवरीवन, नमस्कार। मैं सौरभ कुमार और आप सभी का lawpoint चैनल में स्वागत करता हूं। So those who don't know me, I have done my graduation in BSc Maths and also have completed my law degree from Banaras Hindu University. आज मैं आपके सामने इसलिए उपस्थित हुआ हूं कि आप सबके मन में बहुत सारे भ्रम हैं और बहुत सारे डाउट हैं, उन चीज़ को एक एक करके मैं क्लियर करने वाला हूँ, ठीक है। जो बच्चे 2023 के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं या जो 2022 के बच्चे थे जिनको लग रहा है उनका एडमिशन नहीं हो रहा है, फिर से वो प्रिपेयर करना चाहते हैं, तो ये वीडियो उनके लिए है, है ना। आपको सही डिसाइड करने के लिए है, सही चीज़ें डिसाइड कर पाएँ उसके लिए है, है ना। तो देखो, सबसे पहले ये है कि SELF STUDY VS COACHING, आज का डिस्कशन यही है, SELF STUDY VS COACHING, ठीक। तो देखो, सेल्फ स्टडी में अगर अभी आपका सवाल जो है ना, अभी आप ही जवाब देंगे, मैं जवाब नहीं दूंगा, है ना, वर्सेस कोचिंग, ठीक। कोचिंग लेना ज़रूरी है, सेल्फ स्टडी ज़रूरी है। क्या सेल्फ स्टडी से सिर्फ एडमिशन हो सकता है या फिर कोचिंग के बदौलत एडमिशन हो सकता है, या दोनों का कॉम्बिनेशन, हमें क्या करना चाहिए, आपका सवाल ये है, ठीक है। तो देखो, सेल्फ स्टडी जो है, सेल्फ स्टडी के बिना, पहले ये लाइन सुन लेना, उसके बाद हम लोग इसके प्रूफ पे आएंगे। सेल्फ स्टडी के बिना आपका एडमिशन हो ही नहीं सकता। अगर आप 2022 के बच्चे हैं तो आप इस बात को भली बात जान गए होंगे कि सेल्फ स्टडीज़ का इंपॉर्टेंस कितना है। अगर बच्चे 2023 को हो और तुमको लग रहा है कि कोचिंग लेना चाहिए, लेकिन कोचिंग लेने से पहले भी मैं अभी उस पर आऊँगा कि ऑनलाइन कोचिंग लें, ऑफलाइन कोचिंग लें, और एक वीडियो उस पर भी आएगी कि कोचिंग लेने से पहले क्या ध्यान देना है, और एक वीडियो और आएगी उस पर कि बुक्स कौन सी हैं, बेस्ट बुक्स कौन है। इन वीडियोस को देखने के बाद ही आप सच में एक रिजनेबल, एक स्ट्रॉन्ग स्टूडेंट की तरीके से अपने आप को डिसाइड करेंगे, या फिर किसी भी संस्थान में जाने से पहले उसको डिसाइड कर लेंगे कि मुझे वो संस्थान सही है कि नहीं। ये बात आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण हो जाती है, ठीक है। तो देखो, ध्यान देना, देखो सेल्फ स्टडी के बिना कभी कोई चीज़ हो ही नहीं सकता। मुझे एक बात बताओ, मुझे पूरी उम्मीद है कि आप, आपने टेंथ का बोर्ड दिया, आपने ट्वेल्थ का बोर्ड दिया, और शायद एक दो बच्चे होंगे जिन्होंने ग्रेजुएशन भी एक दो साल कर लिया है, ठीक, ऐसा भी होगा, क्लियर है। तो मुझे एक बात बताओ कि जब ने, जब तुमने एग्जाम लिखा तो क्या सिर्फ कोचिंग काम आई, क्या आपकी सेल्फ स्टडीज काम नहीं आई? सेल्फ स्टडीज काम आई। इसका मतलब क्या है कि कोचिंग क्या करती है, कोचिंग में क्या होता है, आपको सब्जेक्ट समझाया जाता है। कोचिंग में क्या करते हैं, सब्जेक्ट और सब्जेक्ट के जो टॉपिक्स होते हैं वो आपको अच्छे से समझाए जाते हैं। ये सब्जेक्ट और ये टॉपिक, क्या ये सब्जेक्ट टॉपिक्स बुक से नहीं हो सकते?
बुक से नहीं हो सकते? बिल्कुल हो सकते हैं। बुक से क्या ये टॉपिक्स नहीं हो सकते हैं? बिल्कुल हो सकते हैं। लेकिन बच्चों ध्यान देना, ये जो coaching है और जो ये आप हैं, पेन का यहाँ डिफरेंस आता है। पेन, पेन समझते हैं? आपको ज़्यादा पेन लेना पड़ेगा बुकों के साथ, क्योंकि बुकें क्या है, रुचकर नहीं, ये आपको मौज मस्ती नहीं देती, आपको आनंद नहीं देती। क्यों? क्योंकि कभी इंटरेस्ट लेके नहीं पढ़ा गया। अगर आप इंटरेस्ट लेके पढ़ेंगे तो आप बुक से भी cuet ug या cuet PG crack कर सकते हैं। लेकिन सवाल फिर वही है कि बुक्स कौन सी हो, बुक्स कौन सी, कौन सी बेस्ट बुक हो, उस पर हम लोग आएँगे, उस पर हम लोग आएँगे। अभी हम कह रहे हैं कि सेल्फ स्टडीज और वर्सेस coaching की बात कर रहे हैं। देखो, coaching में आपको टीचर्स मिल जाएँगे, टीचर्स मिल जाएँगे इन टॉपिक्स को अच्छे से एक्सप्लेन करने के लिए, इन टॉपिक्स को अच्छे से पढ़ाने के लिए, ठीक। अब ये टीचर्स आप चूज कैसे करेंगे? ये टीचर्स भी आपको चूज कर रहे हैं। आज के समय में सीयूईटी की इतनी सारी कोचिंगें हैं, बहुत सारे नए टीचर्स हैं, तो किस पे बिलीव किया जाए, है ना? आ रही बात समझ, सब किस पे बिलीव किया जाए, उसके लिए क्या क्राइटेरिया होनी चाहिए जब हम लोग coaching चूज करेंगे, उस पर हम लोग आएँगे, ठीक। तो टीचर्स क्या करते हैं भाई, इस टॉपिक्स को सरल कर देते हैं जो बुक्स में लिखा है, ठीक। बुक में कोई टॉपिक लिखा है, जैसे मोशन लिखा है, तो मोशन आपने पढ़ा, आपको नहीं समझ में आया, तो ये टीचर इसको सिंपली कर देते, सिंपली सिंप्लीफाई कर देते हैं, बड़े आसान तरीके से बता देते हैं, अगर अच्छा गुणवत्ता वाला टीचर है तो। अदरवाइज ऐसा बताएगा कि आपको खुद नहीं समझ पाएँगे, है ना, ठीक है। तो इस क्या मोशन को हम लोग एक बुक से पढ़ के, मान लो मैंने एक बुक फॉलो की और उसका जो लैंग्वेज हुआ, ध्यान देना बुक्स में क्या होती है, लैंग्वेजेज होती है, लैंग्वेज। अच्छा, लैंग्वेज क्या होता है कि जो भाषा बुक में जो भाषाएँ लिखी होती हैं अलग-अलग राइटर की अलग-अलग होती हैं। कुछ राइटर बहुत सरल लिखते हैं, कुछ राइटर बहुत सरल लिखते हैं और कुछ राइटर बहुत बोरिंग लिखते हैं, बहुत टफ लिखते हैं, वो हमको बिल्कुल नहीं समझ में आती, ठीक। अब देखो, हम लोग एक बुक के बजाय दो बुक, तीन बुक रिफ़र कर सकते हैं एक टॉपिक पढ़ने के लिए। लेकिन बच्चों यही आ रहा है आपके अंदर पेन। अगर आप पेन ले रहे हैं तो, तो आपका बन, बात बन रही बिना coaching की, ठीक। लेकिन ये पेन जो है भाई, ये पेन क्या क्या आपको दे रहा है, पेन आपको क्या क्या दे रहा है, आपको पहली बात तो एक इंटरेस्ट दे रहा है पढ़ने के लिए, ठीक। और बिना सेल्फ स्टडीज़ के भी यहाँ से भी सिलेक्शन कभी नहीं होगा, coaching से भी कभी भी आपका सिलेक्शन नहीं हो पाएगा जब तक आप सेल्फ स्टडीज़ को मर्ज नहीं कर पाएंगे, तब तक कोई नहीं होगा। क्योंकि टीचर्स आपको सिंप्लीफाई करके वो तो दे देगा, लेकिन आपको खुद बैठ के पढ़ना पड़ेगा बच्चों। आप सिर्फ कंप्यूटर के स्क्रीन पर, मोबाइल के स्क्रीन पर बैठकर 12 घंटे क्लास करें। जो बच्चे पुराने हैं वो ये बात समझ गए होंगे कि हम कंप्यूटर के स्क्रीन पर 10 घंटे बैठ के पढ़ें, 8 घंटे बैठ के पढ़ें, 4 घंटे पढ़ें, 6 घंटे पढ़ें, उससे हमारा कुछ नहीं होगा। हमारा होगा तो जो होगा सेल्फ स्टडी से होगा। हमने कितनी सेल्फ स्टडीज़ की, और आपको 4 आवर्स स्टार्टिंग में आप 3 आवर कर लें, इससे कम तो बिल्कुल मत करिएगा। स्टार्टिंग में 3 आवर, अगर आप मान लो, मैं मानता हूँ कि चलो मान लो, अगर मैं मान लूँ कि तो आप coaching ले ही रहे हो तो 3 घंटे, ठीक है, 3 घंटे तो coaching में चले जाएंगे बच्चे, 3 घंटे यहाँ। अभी मैं उस पर भी यहाँ आऊँगा, ऑनलाइन वर्सेस ऑफलाइन पे भी, ठीक। जब तक वीडियो ये कंप्लीट नहीं हो जाती पूरी सीरीज की, तब तक आप सक्षम नहीं हैं कौन सी coaching हमको चूज करनी चाहिए। ये बात बहुत अच्छे से ध्यान रखना। तो ये बात आपको समझ में आ रही। तो ये अच्छा सरल कौन सी होती है? अगर बात करें cuet ug की, cuet ug की बात करें बच्चों, तो ये सब 12th की बुकें हैं जो आप 12वीं में पढ़ते हैं। 12वीं में जो बुक पढ़ते हैं वही बुकें आपसे सीयूईटी में वही सारे सब्जेक्ट पूछे जा रहे हैं, वही सारे क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं। तो क्या हम अपना बोर्ड के साथ साथ इसको मैनेज कर सकते हैं? बोर्ड के साथ मैनेज नहीं कर सकते? बिल्कुल कर सकते हैं, बोर्ड को साथ साथ और इसके साथ साथ इसको भी मैनेज कर सकते हैं। अच्छा सर, सरल बुक्स कहाँ मिलेंगी, ये सवाल आपके मन में होगा। इन सवालों का जवाब मैं एक अलग वीडियो में दूंगा। इन सरल बुक्स कहाँ से मिलेंगी, कैसे करेंगे, कैसे नहीं करेंगे, ठीक, वो सब एक बुक्स एक वीडियो में आएगी जहां मैं बताऊंगा कि बेस्ट बुक्स क्या हैं, ठीक है, और उस बेस्ट बुक्स को पढ़ा कैसे जाए, ठीक। तो ये देखो बात फिर घूम के आई है कि हमारा सिलेबस क्या है, बारहवीं का, बारहवीं का सिलेबस है, तो बारहवीं को सिलेबस को कैसे मैक्सिमम पढ़ा जाए, बात बन जाए, ठीक। एक बात और ध्यान रखना, बारहवीं में आपने बोर्ड भले ही रट के लिखा हो, लेकिन सीयूईटी में आप रट के कभी नहीं पास हो सकते। नोट डाउन करना, सीयूईटी में कभी भी रट के नहीं पास हो सकते। रटना बिल्कुल बेकार है, आप उससे रट के नहीं पास हो सकते, आपको सीखना पड़ेगा। बुक्स में जो बातें लिखी हैं उनको सीखना पड़ेगा, मैं वो बताऊंगा कैसे सीखते हैं, ठीक है। इससे भी होगा, और ये अगर नहीं रहा तो आपके नंबर कम आएंगे, ठीक है। नंबर तो आपके आएंगे लेकिन इतने नहीं आएंगे कि आपका एडमिशन हो सके, आप सिर्फ आधे आधे रह जाएंगे। तो ध्यान देना, इस, इस, इस पे आपको काम करना ही है। आज कर लो, कल कर लो, परसों कर लो, जब मन तब कर लो, लेकिन इस पे काम करना है, ठीक। अभी मैं उस पे भी आऊँगा, क्या यूट्यूब से भी पढ़ के काम कर सकते हैं, नहीं कर सकते, वो सब वीडियो पे आएंगे हम लोग। तो ये बात आपको समझ आ रही, लेकिन एक बात ध्यान देना बच्चों, सेल्फ स्टडीज़ में आपको क्या-क्या पढ़ने हैं, ध्यान दे रहे हो। एक तो लैंग्वेज पढ़ना है, भाषा पढ़नी है, भाषा समझ रहे हो, भाषा हिंदी या इंग्लिश पढ़नी है, ठीक। प्लस आपको डोमेन्स अपने पढ़ने हैं, डोमेन में वही पढ़ना है जो आप इंटर में पढ़ रहे हैं। इंटर में आप फिजिक्स केमिस्ट्री पढ़ रहे हैं, बायो पढ़ रहे हैं, जो भी पढ़ रहे हैं वो डोमेन। और एक जीटी पढ़ना पड़ेगा, जीटी में जिसमें बहुत सारे सेक्शन हो जा रहे हैं, जनरल साइंस हो जा रहा है, है ना, जीके हो जा रहा है, करंट हो जा रहा है ना, मैथ और रीजनिंग हो जा रहा है। जीके, करंट, मैथ और रीजनिंग, तो इतने सारे सब्जेक्ट हो जा रहे हैं, ठीक। तो इन सब्जेक्ट को अच्छे से मैनेज करना आपको सीखना होगा अगर आप सेल्फ स्टडीज को चूज कर रहे हैं, ठीक है। coaching चूज करेंगे, coaching चूज करेंगे तो इनके वीडियोज आपको मिल जाएंगे। क्या मिलेंगे? वीडियोज मिल जाएंगे, वीडियोज मिल जाएंगे। लास्ट में आपको लास्ट जाते जाते प्रैक्टिस सेट मिल जाएंगे। लेकिन इनका, इनका यूज क्या है, इनका सब्सटीट्यूट ये है, वीडियोज मिल जाएंगे, प्रैक्टिस सेट मिल जाएंगे और टीचर के द्वारा आपको उनके सॉल्यूशंस मिल जाएंगे, ठीक, ये होगा। लेकिन एक बात ध्यान रखना, ये सब तभी हो पाएगा जब ये होगा, ठीक है। तो ये, ये इसको छोड़ सकते हैं, अगर हम चाहेंगे, चाहेंगे तो इस, इस वाले पोर्शन को छोड़ सकते हैं, हम सब्सटीट्यूट कर सकते हैं, इसको हम लोग सब्सटीट्यूट कर सकते हैं। लेकिन क्या आप तैयार हैं इस बात के लिए कि हम इतने सब्जेक्ट को अच्छे से कवर कर पाएंगे, और कैसे कवर करेंगे वो मैं आपको एक बार बताऊंगा, है ना, क्योंकि जो सही चीज़ है उसको बताना मेरा सबसे पहला कर्तव्य बनता है। फर्स्ट रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि मैं आपको एग्जैक्ट वे में सब कुछ आपके सामने रख दूं, उसके बाद डिसीजन आपका होगा, क्योंकि सब बच्चे एक समान नहीं है, सब बच्चों का अलग-अलग सिचुएशन है। मैं आऊँगा, जिन बच्चों के पास कम पैसा है वो ऑफलाइन लें, ऑनलाइन लें, ठीक है। या फिर मैंने आज वीडियो बताई दी कि सेल्फ स्टडी और coaching में क्या अंतर है, कैसे करेंगे, क्या होगा, ठीक। बेस्ट बुकों पर बुक आएंगी वीडियो। तो बच्चों आप सबसे पहले ये करेंगे, चैनल पर नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, और पुराने हो तो लाइक करो और शेयर करो, बहुत बच्चों तक शेयर करो, ताकि वो आगे जो पैसा लगाएं कोचिंगों में, ठीक है, ताकि उसका एक मैक्सिमम बेनिफिट मिल सके, उनको बाद में किसी बात का पछतावा ना रहे। हालांकि जब पैसे लगाएं तो उनको इतना नॉलेज मिल जाए ताकि वो आने वाले समय में, फ्यूचर में उनके काम आए, ठीक है। तो मुझे उम्मीद है ये बात आपको समझ में आएगा, सेल्फ स्टडीज और coaching में क्या चीज़ें हमको सीखने को मिलती, ठीक। एक लास्ट जाते जाते एक पॉइंट और मैं बताता जाऊं, जाऊंगा कि coaching में आपको बाउंडेशन मिल जाती है। coaching में क्या होता है कि आप तीन घंटे पढ़ेंगे क्योंकि आपको सिलेबस कंप्लीट करना, ठीक है, तीन घंटे पढ़ेंगे। अगर यही आपका स्ट्रिक्टनेस, जो आपकी स्ट्रिक्टनेस है वो यहाँ होना ज़रूरी है सेल्फ स्टडीज़ में। लेकिन बच्चों अगर ध्यान देना, सिर्फ तीन घंटे पढ़ने से कुछ नहीं होगा। सेल्फ स्टडीज़ तभी हो पाएगी जब आप अपने लक्ष्य को बेहद प्रेम करते हैं। बेहद लव मतलब समझते हैं, अपने लक्ष्य से आप प्यार करते हैं, ठीक है। वो आपकी गर्लफ्रेंड है ये समझो, या वो आपकी बॉयफ्रेंड है ये समझो, ठीक है। वो, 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 वो सिचुएशन होनी चाहिए, हमेशा दिमाग में चलता रहना चाहिए, ठीक। आ रही बात समझ? तो, तो आप इस चीज़ को कवर कर पाएंगे। अदरवाइज, अदरवाइज बच्चों आपका कहीं दो नंबर से, कहीं पाँच नंबर से, कहीं अच्छा कॉलेज नहीं मिला, कहीं अच्छी यूनिवर्सिटी नहीं मिली, एक साल के बाद ये चीज़ें आपको पता चलेगी। वो आपके साथ ना हो, कैसे रोका जाए, उसके लिए सारी बातें रखी गई हैं। तो उम्मीद है कि आप लोगों की बात समझ पाए होंगे बच्चों कि हमें क्या करना है। अभी सिर्फ इतना ही समझ पाए हैं कि coaching और सेल्फ स्टडी में क्या अंतर है, सेल्फ स्टडीज़ का क्या महत्व है और coaching का क्या महत्व है। आने वाली वीडियोज़ में ऑनलाइन वर्सेस ऑफलाइन, coaching को लेने से पहले क्या देखें और बुक्स, बेस्ट बुक्स क्या हैं जिनसे हम अच्छे से सेल्फ स्टडी करके भी इसको क्रैक कर सकते हैं। तो उम्मीद करता हूँ ये जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। तो बस आज के लिए इतना ही, मिलेंगे हम फिर, तब तक के लिए चाहूँगा आपसे अलविदा, बाय बाय, thank you.